दोस्तों गर आप भी चेतन सकारिया को एक बहतरीन गेंद बास मानते हैं तुमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा चली बताते हैं आपको चेतन सकारिया ने ऐसा क्या कहा लेकिन उसे पहले आप सभी को क्या लगता है कि चेतन सकारिया और दीपक चहर में कौन है बहतरीन गेंद बास नीचे कॉमेंट करके जरू बताई बता देंगी इस मुकाबले में भारती टीम के सभी बहतरीन बल्लेबाज आइसोलीशन वॉर्ड में थे जिसकी वज़े से भारती टीम बेहदी छोटी बल्लेबाजी को लेकर मैदान पर उतरी थी टीम में कुल पांच बल्लेबास थे जवाब में लक्ष का पीछा करने उतरी शुलंका की टीम को भारती गेंद बास शुरुवाती जटके देने में पूरी तरह से कामियाब रहे थे भुबनेशर कुमार ने 12 रण के स्कोर पर शुलंका को पहला जटका दिया और इसके बाद भारती गेंद बासों का वर्चस्व इस मुकाबले में शीर्ष पर रहा एक के बाद एक लगातार शुलंका के विकेट गेंद बास गिराते रहे एक ऐसी इस्तिती भी थी जब 104 रण के स्कोर पर ही शुलंका की टीम का चटवा विकेट भारती गेंद बासों ने हासल कर लिया था इसके बाद ये मुकाबला बेहदी रोमांचक हो चुका था शुलंका की टीम को दो ओवर में 20 रंग जीत के लिए चाहिए थे लेकिन धरंजर डिसिल्वा ने चक्का मारते हुए भुवनिचर कुमार की गेंद पर इस मुकाबले को शुलंका की जोली में डाल दिया अंतिम 6 गेंदों में शुलंका की टीम को जीत के लिए 8 रंगों की जुरत थी लेकिन चेतन सकारिया टीम को जीत नहीं दिला सके और दो गेदों में शेश रहते ही शुलंका की टीम ने इस मुकाबले में जीत दर्श कर लिए इसके बाद युवा गेंद बास चेतन सकारिया इस मुकाबले के बाद तो बहत ही emotional दिखाई दिये बादचीत के दोरान उनोंने इस बात का खुलाजा गया कि वो इस मुकाबले के बाद काफी जादा दुखी है क्योंकि बरसों के लंबे इंतिजार के बाद ये उनका सपना पूरा हुआ था जब उन्हें भारती टीम की जर्सी मिली थी और ऐसे में वो खुद भी यही चाहते थे कि भारती टीम के लिए शांदार प्रदर्शन करते हुए अपनी टीम को इस मुकाबले में जीत दिलाएं बलकि आने वाले T20 World Cup के लिए भी अपने दावीदारी पेश करने लेकिन अफसोस मैं टीम मेनेजमेंट की उम्मीदों पर खरा नहीं उदर सका मैंने पूरी कोशिश की अंतिम ओवर में इस मुकाबले को जिताओं लेकिन अंतिम ओवर में दबाव इतना जादा बढ़ चुका था कि मैं हो प्लेस हो गया था जिसकी वज़े से मैं इन आट रणों को अंतिम ओवर में बचाने में काम्याब नहीं रहा मुझे इस बात का बहुत जादा दुख है और शायद मैं इसे कभी भूल नहीं पाऊंगा लेकिन मैं तारीफ करूंगा टीम के हेड कोच राहूल द्रवर के साथ साथ कप्तान शिकर दवन की जिनोंने मेरा आत्म विश्वास बढ़ाने में कोई कसर नहीं छोड़ी और मुझे भरोसा दिला है कि तुम्हारी अंदर काबलियत है तुम अगले मुकाबले में जरूर बढ़िया करके दिखाओगे और टीम की उमीदों पर खरा उदर के दिखाओगे लेकिन अब मेरी कोशिश यही रहेगी कि मैं होने वाले तीसरे मुकाबले में हर मुमकिन कोशिश करू जिसकी वज़े से हमारी टीम ना सिर्फ इस मुकाबले को जीते बलकि T20 सिरीज का खिताब भी अपने नाम करें वैसे दोस्तों आप सभी को क्या लगता है कि होने वाले तीसरे T20 मुकाबले को कौन सी टीम जीतेगी भारत या फिर शेलंका इस बात का जवाव हमें नीचे कॉमेंट सिक्चन में जरूर दीजेगा और ऐसे ही खबरों के लिए सब्स्राइब कीजिए हमारी यूट्यूब चैनल को दिन्यवाद